वाहिगुर्जी गखाल सा वाहिगुर्जी के फते मेरा नाम लखिविंदर कोर है मैं ग्रीन पारक पब्लिक स्कुल वीच बाजिमी जमात वीच पढ़ती हैं मैं तो हन्नों सज्जन ठाग दिसा के सुनों जा रही हैं गुरुजी पाक पटन दोचाल के मुलतान देतु लंबा प्रेंड तक पोंचे रास्ते विच ओना ने बहुत वड़ा आते सोना कारवे खिया शेख ने ओडेरा रास्ते विच लंगन वाले मुसाफरां दे अराम लई बनाया होया सी उस डेरे विचहार इकणू रहन लई था अते खान नूँ पोजन मिलदा सी राही पावे मुसल्मान होवे पावे हिंदू केसे नाल कोई वितकरा नहीं सी सज्जन ठाक सादुआ फकीरां वाले कपड़े पावे माला फेदा रहन दा सी अते मुसाफरां दी सेवा करदा सी उस नोहार इकमिलन वाला सज्जन कहके बुलांदा सी उस दा असली नाता हो पुल्ली गैसन सज्जन ठी जमीन काफी सी उस विच अपने मजदूरा पास्तों खेती करवांदा सी उस दी अपनी आमदनी दा एक होर तन्दा सी ओ रात गुजारन वाले मुसाफरां नूमार के ओना दियान अशंखो विच सुट दिन्दा सी अते उन्ना दा सारा माल हजम कार लेंता सी उसने गुरु जी नू वेख के अंदाज्या लगाया कि गुरु जी ता बहुत वड़ेत नाड़ लागदे सान गुरु जी ता मना दियान जान दे सान गुरु जी वलो केड़ी गल गुची रह सक दिया गुरु जी ने सज्जन ठाग दी बोल चाल विच्चों उस दी सारी करतूतम पड़ लिया सान गुरु जी ने शाम दा पोजन खान पिछो सजन ठाग ने गुरु जी ने कहा चलो सांत जी अंदर जाके अराम नाल सोच जाओ गुरु जी ने कहा पाई सजना असी एक शाब्द मानलक दी उस्तत विच पाड़के सोमांगे बाई मर्दाना ने रबा बजाना शुरू की ती गुरु जी ने शब्द दा उचारन की ताम जद ओह शाब्द सजन ठाग दे कन्नी पेयाता उसनों इंज लगा की गुरु जी ने उस दा उस दी सारी काली करतू ताम वारे पता लाग गिया उसनों इंज लगा की गुरु जी ने उस दी सारी काली करतू ताम वारे पता लाग गिया इसलए गुरु जी ने केहा कांसी दा बरतन जिनना कांसी दा बरतन बारो जमक दा है पार जाद उसनों हाथ लाँने हाथा हाथ काड़ा हो जानता है कांसी नू तोन पिच्छों भी उस दी कालक नहीं जन्दी है जेडे सांत तीर्था वाले चिट्टे कपड़े पाके माना फेर देहान पोले पटकियानों लूट देहान उन्ना नू पगत नहीं किया जन्दा शब्द दा पोग पैन पिच्छों सज्जन ठाग गुरु जी दे चर्ने टैपे या ते गुरु जी दे कहें ते उसने सारा तान सारा माल गरीबा विच वांड दिता अग्ये तों ओहो हाक साची दी कमाई करन वाला सच्चा सज्जन बाण गया वाहिगुर जी का खाल सा वाहिगुर जी की फते